एक अगस्त 2022 से वोटर आईडी कार्ड को अधार कार्ड से लिंक करने की प्रक्रिया सुरू हो गई है जिसके लिए आपको फॉर्म 6 भी भरना पड़ेगा आज की इस वीडियो में हम आपको वताने वाले हैं कि आप अपने वोटर आईडी कार्ड को अधार कार्ड से कैसे लिंक कर सकते हैं या एक EKYC की जैसी प्रक्रिया है आप लोग इस वीडियो को ध्यान से और अंतितक देखिएगा जब आप वोटर आईडी कार्ड को अधार का application आपको install करना पड़ेगा उसकी बाद application open करना पड़ेगा उसकी बाद आपको एक disclaimer so होगा तो आप यहाँ पर agree करेंगे agree करने के बाद next वाले बटन पर click करेंगे उसकी बाद आपने recording एक language को यहाँ पर select करके gate started पर click करेंगे उसकी बाद voter registration पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहां पर form 6B पर क्लिक करेंगे form 6B पर क्लिक करने के बाद यहां पर let's start पर क्लिक करेंगे उसके बाद एक mobile नमबर डालेंगे और send OTP पर क्लिक करेंगे वाल नमबर पर एक OTP प्राप्त होगा OTP डाल कर आप verify बटन पर क्लिक करेंगे verify बटन पर क्लिक करने के बाद आप से पूछा जाएगा क्या आपकी पास voter ID नमबर है तो यहाँ पर अगर आपको मालूम है तो yes पर क्लिक करेंगे नम डाल कर fetch detail पर क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर बता दिया जाएगा कि record found कर लिया गया है तो नीचे proceed वाले बटन पर क्लिक करेंगे आपका पूरा detail यहाँ पर आजाएगा जैसे आपका नाम, age, gender यह सारा detail address आजाएगा बस आपको नीचे यहाँ पर next वाले बटन पर क्लिक करना है उसकी बाद आपके सामने इस प्रकार की interface नजराएगे यहाँ पर आपको अपना अधार detail एंटर करना होगा यहाँ पर आप अपना अधार नमबर को दर्ज करेंगे उसकी बाद नीचे यहाँ पर आप अपना mobile number, email id और यहाँ पर place of application तो आप अपने जगह का नाम, email id और mobile number को डालेंगे उसकी बाद नीचे डन वाले बटन पर क्लिक करेंगे आपको एक preview दिखाया जाएगा बताया जाएगा कि आप चेक कर लिजी जो भी detail आपने डाला है कि आज सही सही है तो यहाँ पर सही है तो आप confirm वाले बटन पर क्लिक करेंगे confirm वाले बटन पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपका application successful submit हो जाता है और एक reference number आपको मिल जाता है इस reference number से आप track कर सकते हैं इसके लिए आप note करके रखेंगे status को track करने के लिए आप home screen पढ़ाएंगे यहाँ पर explore पर क्लिक करेंगे उसकी बाद यहाँ पर आपको एक option दिखाया जाएगा जहाँ पर status of application इस पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद reference ID डाल का track status पर क्लिक करेंगे यहाँ पर status को आप एक दिन दो दिन बाद track करिएगा क्योंकि तुरंत नहीं हो रहा तो finally मैंने आपको वीडियो में बता दिया कि किस प्रकार से आप voter ID कार्ड को अधार कार्ड से लिंक कर सकती है और कैसे तुरंत की तुरंत आप voter help line application के मदद से यह प्रकडिया कर सकती है उमीद करेंगे वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो को लाइक करिएगा अगर वीडियो पसंद नहीं आता है वीडियो को डिसलाइक करिएगा साथिसत कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि क्यों पसंद नहीं आया और कोई सवाल है तो वीडियो की नीचे कमेंट करना बिलकुल भी ना भूले मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब करना चाहें तो जरूर करिएगा धन्यवाद